आज के युग में उस तर्क की बहुत ज़रूरत है जहां पर सहनशीलता भी हो, जहां पर सामने वाला सुनने को भी तैयार हो और आखिर में सिर्फ दो लोग एक साथ कौन ज़्यादा ऊंची आवाज़ में चिल्लाएगा उससे नहीं तय हो कि विजेता कौन है। क्या इस किताब के ज़रिए और क्या आदि शंकराचार्य की जीवनी के ज़रिए जो आप पेश कर रहे हैं, आज की दुनिया को भी बहुत बड़ा संदेश मिलता है?
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि एक ऐसा माहौल आज बन गया है जब कुछ लोग समझते हैं कि जो वो कहते हैं हिंदू धर्म है वही हिंदू धर्म है। ये बस समझना बहुत ज़रूरी है कि हिंदू धर्म और उसमें मैं उस दर्शन को लेकर चलता हूं क्योंकि मैंने कहा वो अलग नहीं हो सकते। हिंदू धर्म संवाद पे आधारित है, हिंदू धर्म समावेशी है, कई मतों को एक साथ जोड़ करके चलने वाला है। हिंदू धर्म शास्त्रार्थ पे आधारित है और हिंदू धर्म में ऐसा कहीं नहीं कहा गया है कि यही करने से आप हिंदू हैं और ये न करने से आप हिंदू नहीं हैं। तो आज जब कुछ लोग ये कहते हैं कि यही एक फॉर्मूला है हिंदू बनने का और अगर आप इससे हटें तो आप किसी मायने में कम हिंदू हैं, मैं समझता हूं उनको आदि शंकराचार्य को पढ़ने की ज़रूरत है। आप किस तरह की क्रांतिकारी सोच है इस पर दो मिनट में चाहूंगा आप सोचिए। आज से लगभग चार हजार पाँच हजार साल पहले किसी वन में कोई विचारक, कोई ऋषि, कोई मुनि बैठ करके ये सोच रहा है कि ईश्वर की प्राप्ति कैसे हो, ये नहीं सोच रहा है। ये सोच रहा है कि इस बहुलतापूर्व दुनिया में और उसमें जो हमारा किरदार है उसके पीछे अंतिम सत्य क्या है। बल्कि मैं यहां तक कह सकता हूं कि जो छह स्कूल्स ऑफ इंडियन फिलॉसफी है, हिंदू फिलॉसफी, उनमें से पांच तो नास्तिक हैं, उसमें ईश्वर की बात ही नहीं। सिर्फ एक खोज है कि अंतिम सत्य क्या हो सकता है। What can be the ultimate truth behind the bewildering plurality of the world and the universe and our lives, ये खोज है। तो इसलिए आदि शंकराचार्य का जो हिंदुइज्म है उसमें चारवाक स्कूल भी है। चारवाक जो है वो कहते हैं कि वेदा सरासर झूठ है, और धर्म का इस्तेमाल जो समृद्ध लोग हैं वो गरीबों के शोषण के लिए करते हैं। ये बात मार्क्स ने 2000 साल बाद कही और लोग उसी को जानते हैं। चार्वाक स्कूल जो हिंदू धर्म का एक अंश है, तांत्रिक स्कूल वो भी हिंदू धर्म का अंश है। मैंने पहले ही जिक्र किया कि छह स्कूल्स ऑफ हिंदू फिलॉसफी हैं। उसके अलावा आप देखेंगे कि कितने तरह की सोच है जिससे मिलकर के हिंदू धर्म और दर्शन एक तरह से उसकी संरचना हुई है। तो आज के संदर्भ में मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि हम हिंदू धर्म को अपने सबसे निम्न स्तर पर न ले जाएं और एक बार फिर से जैसे आठवीं शताब्दी में आदि शंकराचार्य ने किया, थोड़ी सी, थोड़े से अध्ययन के साथ एक बार फिर से उसको जो उसकी क्रांतिकारी सोच है, द प्रोफंडिटी ऑफ थॉट, उसके साथ उसको जोड़ने की कोशिश करें तो हम देखेंगे कि हमारा संवाद और शास्त्रार्थ उनसे भी हो सकता है जिनसे हमारी मत भिन्नता हो। मत भिन्नता हो सकती है, मतभेद नहीं, मन भेद नहीं हो सकता।